Hey my loves, welcome once again to my channel. I hope आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज का वीडियो तो आप लोग टाइटल देख के समझ ही गए होंगे। आज के वीडियो में मैं करने वाली हूँ एक वन ब्रांड क्लीन अप, क्योंकि काफी दिन हो गए थे मेरी जो स्किन है वो काफी डल मेरे को फील हो रही है। ये नोज के आसपास का जो एरिया है, चिन के आसपास का जो एरिया है, इसमें मुझे काफी ज्यादा ब्लैक हेड व्हाइट हेड नजर आ रहे हैं। मतलब जब मैं टच करती हूँ तो आई कैन फील जो मतलब स्किन का टेक्सचर है वो बहुत ज्यादा रफ है इस वक्त मेरा, और चिन पे एक पिंपल भी आने को हो गया है, ये देखो। तो बिल्कुल सही टाइम लगा मुझे, वैसे भी वीकेंड का टाइम है। लोगों के बहुत सारे डाउट्स मेरे चैनल पे आते रहते हैं कि क्लीन अप क्या होता है, कब करना चाहिए, कितने स्टेप्स करने चाहिए, स्टीम कब लेनी चाहिए, ऐसे बहुत सारे डाउट्स आप लोग मुझसे पूछते रहते हैं। तो आज के वीडियो में मैं इन सारे डाउट्स को भी क्लियर कर दूंगी और साथ में मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगी कि कैसे आप घर बैठे आराम से affordable products के साथ क्लीन अप कर सकते हैं, एकदम परफेक्ट क्लीन अप कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं यूज करने वाली हूँ सारे Biotique के प्रोडक्ट्स, क्योंकि मैं Biotique ब्रांड को काफी दिनों से यूज कर रही हूँ और इसका काफी अच्छा इफेक्ट आता है मेरी स्किन पे। लेकिन ये जो वीडियो है ये बिल्कुल भी स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ये सारे प्रोडक्ट्स मैंने खुद परचेज किए हैं। लेकिन अगर आप किसी और ब्रांड के प्रोडक्ट्स को यूज करके इस क्लीनअप को करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है गाइस, इसलिए वीडियो को पूरा जरूर देखना। वीडियो अगर आपको अच्छा लगेगा, थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगेगा तो उसको लाइक जरूर कर देना। लाइक करना बिल्कुल फ्री है और आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। और अगर आज आप मुझे पहली बार देख रहे हैं, फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं, तो मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। मैं ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेके आती रहती हूँ रिगार्डिंग प्रोडक्ट रिव्यूज और नेचुरल रेमेडीज भी, जो आप लोगों के काफी काम आ सकती है। एंड गाइज अब आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। So without any further ado let's start the video. Clean up जैसे कि आप नाम से ही समझ सकते हैं, क्लीन अप ये आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे से डीपली क्लीन करता है। कई बार ऐसा होता है कि हमारे स्किन के ऊपर ब्लैक हेड्स हो जाते हैं, व्हाइट हेड्स हो जाते हैं, डर्ट, डस्ट, इम्प्योरिटीज, पोल्यूशन की वजह से जो हमारी स्किन की ऊपर वाली लेयर है वो खराब हो जाती है, या फिर हमारे स्किन में डेड स्किन की लेयर जम जाती है। तो ऐसे में बहुत ही जरूरी होता है उस डेड स्किन की लेयर को उतारना, और उसके लिए हम लोग क्लीन अप का इस्तेमाल करते हैं। क्लीन अप को मेन और वुमेन दोनों ही कर सकते हैं। अगर आप अपनी टीन एज में हैं तो भी आप क्लीन अप कर सकते हैं। अगर आप टीनेजर हैं या आपकी जो एज है वो थर्टी से कम है तो आप फिफ्टीन डेज में एक बार क्लीन अप कर सकते हैं। और अगर आपकी एज थर्टी से ज्यादा है तो आप इसको वीक में एक बार कर सकते हैं या फिफ्टीन डेज में दो बार भी कर सकते हैं, क्योंकि टीनेजर्स की जो स्किन होती है वो ऑलरेडी बहुत ज्यादा सॉफ्ट होती है और टीनेजर्स की जो स्किन होती है वो खुद को रिवाइव कर पाती है। उसमें जो कोलाजन है वो ऑलरेडी इतना ज्यादा क्वांटिटी में होता है कि उनको बार बार क्लीन अप करने की जरूरत नहीं है। तो आपको इसको हफ्ते में एक बार ही करना है। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि क्लीन अप करने से हमारी जो डेड सेल्स की लेयर होती है वो रिमूव हो जाती है और जो हमारी नई स्किन होती है वो बाहर आती है, तो हमारी जो स्किन है वो काफी ग्लोई हो जाती है, काफी सॉफ्ट हो जाती है। लेकिन अगर आपको ऐसा लग रहा है कि क्लीन अप करने के बाद आप गोरे हो जाएंगे या आपके डार्क सर्कल्स खत्म हो जाएंगे या आपकी एक्ने पिंपल्स की प्रॉब्लम चली जाएगी या फिर आपके डार्क स्पॉट जो है वो रातों रात गायब हो जाएंगे, तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। ये सिर्फ एक डीप क्लेंजिंग प्रोसेस है जो कि आपकी स्किन को क्लीन करती है।
क्लीन अप का पहला स्टेप है क्लेंजिंग। और अभी आप इस वक्त मेरी स्किन की हालत देख सकते हैं कि इस वक्त काफ़ी ज़्यादा ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स मुझे अपनी स्किन पे नजर आ रहे हैं।
तो हम लोग स्टार्ट करते हैं क्लेंजिंग के साथ और सबसे पहले मैं उसके लिए मैं अपना मेकअप रिमूव करूंगी और यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ Biotique का आमंड ऑयल क्लेंजर। आप चाहे तो किसी भी ब्रांड का क्लेंजर यूज़ कर सकते हैं या फिर अगर आप मेकअप नहीं करते हैं तो आप इस स्टेप को स्किप भी कर सकते हैं और आप अपने मेकअप को रिमूव करने के लिए कोकोनट ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हम अपने फेस को अच्छे से वॉश करेंगे और आप यहाँ पे किसी भी फेस वॉश का इस्तेमाल कर सकते हैं जो भी आपकी स्किन को सूट करता हो। मैं यूज़ कर रही हूँ Biotique का हनी जेल क्लेंजर। ये बहुत ही अच्छा क्लेंजर है, बहुत ही ईजिली आपकी स्किन को प्योरीफाई करता है, डीप क्लीन करता है और अगर आपकी ऑयली और एक्ने प्रोन स्किन है तो ये क्लेंजर बहुत ही ज़्यादा सूटेबल है आपके लिए क्योंकि इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो जेल बेस्ड है। और अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप कोई भी क्रीम बेस्ड या फोमिंग फेस वॉश यूज कर सकते हैं। फेस को अच्छे से क्लीन करने के बाद अब हम लेंगे स्टीमिंग और आप चाहे तो कन्वेंशनल स्टीमिंग भी ले सकते हैं या फिर आप इस तरीके से टॉवल को गर्म पानी में डिप करके उसको अपने फेस पे एक से दो मिनट तक रखें। इससे भी जो आपके पोर्स हैं वो काफी अच्छे से ओपन हो जाते हैं। अब जब हमारे पोर्स अच्छे से ओपन हो चुके हैं तो हम स्क्रबिंग करेंगे और स्क्रबिंग करने के लिए मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ Biotique का ये बायो पपाया स्क्रब। ये काफी affordable फेस स्क्रब है, टीनेजर्स के लिए, बिगनर्स के लिए काफी अच्छा है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है ये फेस स्क्रब। और अगर आपको बहुत ज्यादा ऑयली स्किन की या एक्ने पिंपल्स की प्रॉब्लम है तो भी आप इसको यूज कर सकते हैं। आपको इस स्क्रब से अपने फेस की मसाज करनी है एक से दो मिनट तक। अगर आप टीनेजर हैं, बिगनर हैं तो आप ज्यादा प्रेशर से मसाज ना करें, हल्के हाथों से ही मसाज करें और सिर्फ एक से दो मिनट तक मसाज करें। और अगर आप 25 प्लस हैं तो आप इसकी तीन से चार मिनट तक मसाज कर सकते हैं। आपको उन एरियाज में अच्छे से मसाज करनी है जहां पे कि आपको ब्लैक हेड्स और व्हाइट हेड्स की बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है। स्क्रबिंग के बाद आप अपने फेस को नॉर्मल वाटर से वॉश कर लें और अब हम अप्लाई करेंगे फेस पैक। और यहाँ पे मैं अप्लाई कर रही हूँ Biotique का bio fruit face pack. Biotique का जो बायो क्लो फेस पैक है वो भी बहुत अच्छा है। अगर आपकी एक्ने प्रोन स्किन है तो मैं यूजुअली उसी को अप्लाई करती हूँ, बट अभी वो खत्म हो गया है तो इसलिए मैं ये डी पिगमेंटेशन वाला फेस पैक अप्लाई कर रही हूँ। इसको मैं अपनी फिंगर की हेल्प से ही अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर रही हूँ। फेशियल और क्लीनअप में बस इतना ही फर्क है कि फेशियल में हम बहुत ज्यादा अपने फेस की मसाज करते हैं और क्लीनअप में हमारा ज्यादा जो कॉन्सेंट्रेशन होता है वो फेस को क्लीन करने पे होता है, ब्लैक हेड्स और व्हाइट हेड्स को रिमूव करने के लिए होता है। तो अगर आप टीनेजर हैं तो आपके लिए क्लीनअप करना बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल है। फेस पैक के ड्राई होने के बाद आप अपने फेस को नॉर्मल वाटर से वॉश कर लें और अब हम करेंगे अपने फेस की टोनिंग। टोनिंग करने के लिए आप कोई भी टोनर यूज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ Biotique का ये पोर टाइटनिंग टोनर, क्योंकि अभी इस वक्त हमारे जो पोर्स हैं वो ओपन है और उनको क्लोज करना बहुत ज्यादा जरूरी है, इसलिए एक अच्छा टोनर अप्लाई करना बहुत जरूरी है। और जो टोनर है वो जो आपके पोर्स के अंदर डीपली जो गंदगी अभी भी जमा है उसको भी निकालने में काफी हेल्पफुल होता है। आप चाहे तो diy होम मेड टोनर्स भी यूज कर सकते हैं। और लास्टली हम अपने फेस को मॉइस्चराइज करेंगे। अगर आप कोई सीरम यूज करते हैं या फेशियल ऑयल यूज करते हैं तो आप यहाँ पे उसे भी यूज कर सकते हैं और इस तरीके से आपको मॉइस्चराइजर अप्लाई करके अपने फेस की अच्छे से मसाज करनी है। कम से कम आप एक से दो मिनट तक मसाज करें ताकि आपके फेस का जो ब्लड सर्कुलेशन है वो इम्प्रूव हो, आपका कोलाजन इम्प्रूव हो और आपकी स्किन में यूथफुलनेस आए और आपकी फाइन लाइन्स और रिंकल्स भी कम हो जाएं। And guys you can see the after effect of this clean up. मेरी जो स्किन है वो काफी अच्छे से क्लीन हो गई है, काफी फ्रेश लग रही है और ग्लोइंग भी लग रही है।
So guys this was my today's video and I hope कि ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। वीडियो आपको अच्छा लगा हो, थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, शेयर जरूर कर देना। जैसे कि मैंने आपको बताया, लाइक करना, Subscribe करना बिल्कुल फ्री है और आपका एक लाइक और एक Subscribe मेरे लिए बहुत मायने रखता है गाइज, इसलिए वीडियो को लाइक जरूर करें। अगर आप आज मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, फर्स्ट टाइम मुझे देख रहे हैं, वीडियो अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस लेके आती रहती हूँ। और अब आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, कोई डाउट है तो वहां पे भी मुझसे पूछ सकते हैं और साथ में मैं वहां पे पोस्ट करती हूँ बहुत सारा इंटरेक्टिव कंटेंट भी, तो आप उसका मजा भी ले सकते हैं। मैं मिलती हूँ आपसे ऐसे एक इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ गाइस, तब तक के लिए bye bye, take care and be beautifully best.